एलो जी नमस्ते सब को और आज ये वीडियो मैंने सोचा इसलिए बना दूँ क्योंकि हम लोग इंडियन बहुत गेम्स खेलते हैं किसी खेलते हैं मोबायल में खेलते हैं अपने हिसाब से मुझे यह लगा कि कुछ ऐसे गेम को सामने लाया जाना चाहिए जो हमें भी भी लाइन चाहिए और विच चुन कर लाया हूं अपना इसे मैं फर्स प्लेयर शुटिंग के वस पहले मैं यह वाली रखी है जो कि मैं कि बाते ना करेंगे तो इसमें स्कूर्ड के बड़े में ब्रीफ लिफ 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 लिफल कुछ बता देता हूं यह स्कॉर्ड एक प्रकार गना आपका टेकल एस पीएस गेम है यह तो देखके समझ में आ गया होगा बट इसमें खासियत यह है आपको एक authentic combat experience करवाता है वो कैसे वो ऐसे यार की जिस तरह से अभी आप screen में देख रहे हैं इसमें proper coordination लगता है और map reading जो आप करेंगे वो actual आपका जो grid based map होता है वो read करके आपको objective पे move करना होता है अपने team के साथ contact करना होता है all sort of those things प्रॉपर्ली एक तरह से आप military simulation कह सकते हो इसे इसमें आप choppers फ्लाइब कर सकते हैं you can drive tanks you can fire anti tank missiles all sort of those things and weapon mechanism इसमें भी प्रकार से realistic बोल सकते हो बट कुछ चीजे missing है जो कि realistic base में जो होना चाहिए वो नहीं है जैसे कि इसमें jamming वेखर आपको नहीं दिखने को मिलेगा और इसके अलावा और क्या है सोच रहे होंगे कि यह तो common सी बात है और क्या हो सकती है आप देखो आप टीम मेट्स आपके 50 by 50 होंके 100 प्लेयर्स का ही यह भी एक का और किसमें चल रहा है पर्टिकुलर एक तीम चूज करने का नहीं करने को मिल जाएगा तो उस तरह के वैपन्स आपको डिविजिनली एक कंट्री एक कंट्री के को चलाने को मिलेगा और जैसे कि मैंने बताया है एक दम रियलिस्टिक मिलिटरी पस्पेक्टिब में आपको ये गेम खेलना पड़ेगा इसमें टीमेट कोडिनेशन की भी बहुत अच्छी खासी आपको अच्छी दी गई है क्वा कैसे आपको जो इन वॉइस इन गेम नॉर्मली यादर केम्स में आपको उस तरह की शिस्क्टम नी मिलता है जहां आपका रैडियो चाटर ओन होता है यह आज है कि यहां आप आप जैसे जरते। सुन पाप रहे होंगे हो मैन जो कम्डेशन के से महिको से शुए हूं अपकी चीज़ेLinkश्रेशन है आपको इसा ह इसा आप शेडर्स वगेरा यह पेड़ पॉद्धों की देखके तो इतने नहीं है बड़ दन एफपेस यह तो इसमें एक्सपेक और क्या करते हैं और बागी कमिनिकेशन वगेरा सब कुसे रेलिस्टिक है आपको बहुत मजा आएगा और पीस बिल्डिंग मैं यह भूलिया क आप जिन जिन लोकीशन को कैप्चर कर तो आप उसके आसपास में फॉर्वड ऑपरेटिंग बैसे सब्सक्राइब बना सकते हो फिर इन डिटेल में जाओंगो और लंबा हो जाएगा इतना ही समझ देना कि यह एक बहुत ही बढ़िया टेक्टिकल गेम है मैंने इसलिए इस पर्टिक्विलर गेम काल्ड स्कॉड आप इसको लेना चाहते हैं तो स्टीम पे जाके ले सकते हैं स्टीम पे कही ना कहीं है बहुते कम में मिल रहा ही मतलब अराउंड किना 700 संथिंग में मिल रही है यो कें पर्चेस इट मुझे लगता है कि हम इंडियन को ऐसे टेक्टिक खेला चाहिए तो सर्वर्स में हमारे लोग भी मिलेंगे तो मजा आएगा यहां पर क्या था कि हाफ ओफ दी पीपल वेर फॉर्म अदर कंट्री ऐसा नहीं है कि पिंग हाई रहता है पिंग नॉर्मली रहता है सर्वर में आप उसके खेल सकते हो ड़सन में आप कहां से हो ब अगर आपको लगता है कि आपको ट्राइक करके दीखना चाहिए तो आप बिल्कुल स्टीम पे जाईए और इसको पर्चीस करिए और करी ओन विद इस गेम अगर आपको ऐसे एक्शल टेक्टिकल बेस्ट गेम्स पसंद है और खासकर कि आपको मिल सिम पसंद है तो यू तक भीजे और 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 वी वीडियो में ने बनाए है और चैनल में जो कि अधर गेम से रिलेटेट है गोस रिकॉन ब्रेक पॉइंट से तो आप वह सब वीडियो को भी चेकाउट कर सकते हैं पहले के पुराने वीडियो होते नहीं जाते हैं उन जदा तरीक से नहीं बना पा तो वह आप कमेंट चैनल में लिख कर बताएं और अभी फर्दर और तीन गेम्स के बारे में देखना बाकि है तो आप वीडियो को आगे कंटीनू बिल्कुल करें और बाकी के गेम्स के बारे में जानने के लिए और वो सारे आपको चाहिए आप पूरे वीडियो को देखियागा जरूर और हर गेम का मैंने स्पेसिकेशन डाल दिया है हर एक वीडियो के एंडिंग में या तो बीच में डाला है तो आप उस पे भी धान दे लीजेगा कि जब आप इस गेम्स केलना चाहते हैं तो यूर सिस्टम शुड़ पी सब्सक्राइब आप जुड़ सिस्टमरे कर दो अभी जेख सीकेशन अवागा जिए सिस्टमरे को एंगा तो आप जिए।र में ऑले पान अवीडियो का प्यूरे था एंग एंगिप्डियो के एंडियो को आप गारी है ही हैं आप एंगियो सीटम गवाइ लूढ माने कमन को है यहुआ कर गादि देख् subst किना ह गुट बहुन तुक हमाई कि टीज करने पाफार बाट लेंगा लिए मेर साथ बाट इस नतार लिए टो सी साथ बले शे टासर बले शेड़ फैड़ इस तो साथ ते लिए साथ पाट रट लिए बले खाट व्हाट लिए लिए के दूड़ाद? को को नहींrop को का आट को जह्या ही तसके झाइ को एध्या कि झाले कि फिए कि वहां reflex कि वहां लारी ले वे भी मेवडने wzond Era कि व. काử एकटिए, थक्षी लोगा व. कि यु की बहांस लार бол I think the tank is looking, they're trying to prepare it, there's people inside here Press F, and then click on the center part Did he pick up the ammo? Yes, yup, yeah, yeah, I'm done, I'm done Yeah, done, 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 done Done, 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 I have the ammo now I got two on the tunnel, I got two on the tunnel Go near the wall, go near the wall Go near the wall, hey, you see the marker, you see the eye marker, go near the eye marker Oh my god Got it, got it, got it, got it, got it Got it, I'm back Get near the eye marker, hit him on the beam, hit him on the beam Yeah, stay there, stay there, see if he can Hit him on the beam Hit him on the beam You need to be very precise, he got only one shot Hit him on the beam I missed it Let's go, we got the tank, we got the tank Let's go, we got the tank, we got the tank तो जैसे कि पहले वाले के बारे में पात कर लिया है अब सेकंड गेम जिसके बारे में बात कर लिया हूँ इसका नाम है है hell let loose, hell let loose, okay, अब आज का sequence जैसा अजस गेम के बारे में माख कर देनी है tactical first player shooting games action games in short, जिसमें आपका playing style almost same रहने वाला है या रहन सकता है अगर आपके की तरीके से सोच ले हो तो बट अलग अलग तरीके से mechanics की तरीके से आज का जैसे कि अभी ये second game के बारे में अगर मैं थोड़ा सा detail में आपको बता हूँ तो ये game होने वाला वालवर 2 के ओपर है ठीक है totally based on बॉलवर 2 और नॉर्मली बाकी जो थोड़े से modern era के जो tactical shooter game से थोड़े सा और इसके खास बात ये रहने वाली है कि इसमें आप एक प्रॉंपर वालवर 2 के पैटिंग को एक तरह से ना वर्चुल एक्स्पिरियंस में आप थोड़ा सा फील ले पाएंगे और इसमें 100 प्लेयर्स का ओप्शन मिलेगा आपको अनलाइन है अबस्याशली तो वल्वर 2 के सेनारियो के बैस पर है तो इसके बैसिस पे चल्का पॉड़ा से जादा उप्शन जादा मिलेंगे जिसे कि इसमें आप यातो इंवर्च के संदम इसमें और या तो तैंक्स के साथ आ सकते और ये तो अज़े आपको अगरा ये सब को आपको और दिपेंदिंग अपन टीम और आपका टीम और आपकी कुद की टैक्टिक्स आपका हर बारी का गेम पीन अलग दो है आपके आपके की बिस में अपर इसे में प्राइब इसे में आपके कुद्टेशन होता है आपके कुछ की स्टाटेजी क्या रहेगी सामने वाले टीम की अपीन करते हैं और आप सेम टेरेटियों को इस तरी के साचीफ कर बाते हैं इसके और आइकॉनिक फीचर्स जैसे कि आपको प्रॉपर एक वेस्टन क्लेग या वेस्टन बैटल फ्रंट के लोग जैसे कि कैर हैट इन ओमां पीच वेचागों को व्ल्डेटियों कि व्ल्डेटियों स्पीसिटियों हुआ करता था इनकी ग्लिम्सर्स भी आपको देखने क लिए इसके खाया वाणा बात करेंगों और चीजी है विसमें कि जैसे इक्टार में जैसे इस तरह की कि सप्लाइस का आफ सप्लाइज करते हैं आफ इस तरह की जरवर फटीज्वादर्टीस को उस्से तरह की कुप्लाइस वगभे आप एक्टार्ट्वेम्स के अंगेज न तो इस तरी इस तरी एक सेंड वर्लाइक सेंडारियो को आप डेपिर करवाएंगे बट वर्ली वालवर्वर्ड लूप जिए और इसका सथे ना या ना यह थोड़ा सा रहे गा फ्âuसके फिरीटी लेवलीaska आंशे थोड़ा सा इसिटा कंडियेगा इस अंखित के थोड़ा सा आधि जो आपकर व specifically gwांद पर करल देखिए हो आधिक, आपकर यहां पर जो है मैंने कहीं से यह क्लिप हाई है बट देटके समझने आ रहे हैं इस इस पॉइट फॉन में तो इनको फॉर्स को सब्सक्राइब अच्छा रखता है इनके लिए सोनी के स्चुधा होगा अनलाइन में तो एक तरह से आपकी अपोने में खेलेंगे तो मुशन मुझा भी आएगा अगर मिनिम्म स्पेसिफिकेशन की में बात करें तो 64D जो की आप समझे जाओ कि अधिवर आपका जैसा बाकी गेम्स में ने दिखाया हुआ है वैसे रहने वाला है अगर प्रोसेसर की बात करें तो इंटल को आइफाइफ 6600 सीरीस का AMD राइजन का अगर आपकी जो अगर आप AMD का प्रोसेसर करते हैं तो राइजन 31300X सीरीस दोनर वह आप चला करेंस में और 12GB राम और जो आपका चला रहे हैं तो GTX 360 मिनिम्म बतारा हूँ है चार्जिवी का AMD का R9 380 series and then DirectX 11 हो गयरा जो भी है मैं यह ने से बता रहा हूँ है जो इसमें लिखावा इस गेम के स्पेसिपितिस में वही बता रहा हूँ है अगर आपको चाहिए तो मैं सब्सक्रीम में भी जा रहा हूँ जस प्रॉट चेकिट विप माई इंफोमिशन और दें भी स्पीन वाल इंफोमिशन और रिकमेंटेट में जाएंगे तो आइफाइफ का 8400 सिरिक्स, एमडी में राइजन 5 2600 X और 16GB RAM और इधर ग्राफिक्स कार्ण में आजाते हैं तो GTX 1060 6GB RAM तक यह maximum पुश्च करने का अच्छा खासा आप वो में रहा है तो अपने बेस्ट पॉसिबल ग्राफिक्स में आपकी तो सब से नहीं है आपका तो इस अप्राफिक्स आप से नहीं है और आपका तोनों कि धिये 30GB का अवाइनबल स्पेस होना उस इसाथ इसके आपका अफ तो इससके जिए आपको होने चाहिए और यह इंटने प्राफ तोड़का इन थोड़का स्टेबल होने चाहिए वे पिसी ओन्लाइन गैमें यह तो होनाई चीए इवन मुभाइल के दिन में आचका आज़की आज़की फिर सहाँ पेस्ट आज़की के जाती है आज़की होता हुआ है तो आपको अब करनेशन के थाल देखने है इसमे पिन का आज़की पता दिया है की ओधर नियुकर पर पे गेम्स में देखते हैं वो आपको कम बिनेंगा अगर आपको पहुती जुराने और इस्ट्यालिक वाई इसमें तुदा साथ फील लेना क्योंकि आप तो थे नहीं जभी गोड़ने तो इन चीजों को जो है सिर्फ विजुलाई से कर सकते हैं अभी जो बनावड़ी चीजों के अगर आप हिस्ट्री में इंट्रेस्ट रखते हैं तो इन चीजों को से भी गोड़ू करके आप अगे चलते हैं अगला गीम के बारे में मज़ेदार बात कोने वाले उसमें जान देना है अगला गीम है आशके फ्रॉम टार्कॉफ अब बागी तक्तिकल में जो में इस लिस्ट में बताता जा रहा हूं इस लिस्ट के बागी गीमों से यह बहुत ही अलग है यूफ कि कुछ, इसекоर अ स्थ्टोरी इस टुरी है और तगड़ी स्टोरि है बहुत जो कि अगर मैं पहले इस गेम की छोटा सभा से बिल्रीइफिंग बता दो तो यह इसके उपर बेस्ट है कि रियलिस्टिक है ओनलाइन ही है और फर्स परसन है यह भी एक प्रकार का और इसे कह सकते हो कि एक सिमिलीशन के तरह आप खेल सकते हो और जैसे कि मैंने बताया कि यह बाकि औरों के तरह एक सिंपल गो थू टेक्टिकल बेस्ट नहीं है इसका बहुत ही स्पेसिफिक स्टोरी ड्रिवन है अब स्टोरी कि अगर हम बात करें एसके फ्रॉम टार्काफ का जो एक स्टोरी स्टोरी बनाया गया है जो कि अब एक स्पेशल एकॉनोमिक जोन के हिसाब से डिकलेट जगा बन चुकी है और अब ये गेटवे बन चुका होता है रश्या और यूरोप के बिच ठीक है जिसके अंदर एक तरह से अभी बहुत बड़े इंटरनाशनल कंपनीज आ जाते हैं है जो देखते ही देखते हैं चहे महिने के बाद ये जो पॉलिटिकल स्काणडल स्टेंड ओफ होना शुरू हो चूका था वह अब एक पुर्ड़े आप कंफ्लिक्ट में बदल जाता है जिसमें की यूएन के पीसकीपर्स वहां के जो internal troops है, ministry of internal affairs वगेरे, जो नौर्विन्स के रीजिन है वहां के और खास करके एक दो private military companies वो involved होते हैं इस conflict में एक प्रकार सा भी जैसे ही conflict शुरू होता है इस region को अब seal कर दिया जाता है जिसके चलते अब जो इनके अंदर रहे रहे थे, कुछ भाग गए, कुछ जो फसे रहे गए अब वो क्या हो गए, वो फस गए एक प्रकार के warfare के बिच जो की local warfare ही बोल सकते हो आप ठीक है, और बाकिए डुनिया से एक प्रकार से cut-off हो गए और अब ही यहां के सब से जो mentioned दो private military companies है जो मैंने पहले ही बताया, दो private military companies भी involved थी इस conflict में अब इनका priority किया था कि इनको पहले तो यहां यह लोग एक दिस कैसे किये इनको hire किया गया था किस काम के लिए अब हो सुन लो आगे तो पता तल जाएगा तो hire एक पर एक तरफ USEC और BEER यही है दो private military companies USEC and then BEER चेक है, यही private military companies का reference दिया गया है इस पे story पे और USEC को hire किया है Tera Group Group International Companies I'm sorry, Tera Group International Corporation hire किया है, ठेक है अब इन्हों ने तो यह group को hire किया USEC को, अब दूसरा BEER group है private military company, उसको किसने hire किया, उसको hire इसलिए किया जाता है अब जो नॉर्विन्स क्रीजन में एक प्रकार का जो political scandal वगेरा होने लग रहे थे उसको कौन डिटेक करे, उसको कौन पता लगाएगा, कि actually में यह बहार से जो company आए, यहां पे जो क्या करने के लिए अब क्या कर रहा है, तो उसको particular private company का तो एक armed private military group है, तो इनको भी चाहिए अपना एक एक तरगा से एक mercenarist बोल सकते हो इसको तो इन्होंने भी hire किया इस investigation में help करने के लिए और यह beer group को hire किया नॉर्विंस्क रिजन के officials ने और इनका priority था evidences uncover करना टेरा groups के activities के बारे में ठीक है, और extra features यहां पे इस game में आपको यह मिल जाएगा कि real life ballistic and projectile वगएरा किस तरह से होती है according to the physics, real life based आपको एक बहुती realistic तरहीके का weapon mechanism आपको देखने मिलेगा, जिसमें heating आजाता है, normally हम games केलते हैं तो इसमें हमें ऐसे बंदूके में जाते हैं, जो कभी jam ही नहीं होता है आपने अभी तक जो भी action based game खेले होंगे उसमें automatic rifles ऐसे चलते हैं आपको और भी realistic mechanism देखने में लेगा, aiming का, charging जब weapon को आपको करते हो तो उसका एक mechanism आपको बहुत realistically देखना मिलेगा और weapons अगर आप mods कर सकते हो कर दो दोखने मेंगा तो अभी हमारा फोर्थ गेम है Sandstorm Incigency जो कि ये भी एक टीम बेस टैक्टिकल एफपीस गेम है इसका प्राइमरी फोकस ही है कि क्लोस क्वाटर कॉमबेट पर जादा फोकस किया गया है एक तम लीथल बेस्ट जब आप इस गेम को ऑन करेंगे खेलेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि लॉंग रेंज आपको यहां इंगेजम जादा मिलेगी नहीं इसमें जाद तर आप का 14 में 14 का एक अब्जेक्टिव बेस्ट गेम प्ले रहेगा क्लोस टू क्लोस टू क्लोस डोर कॉमबै रहेंगे आपके और यह भी प्रकर का ऑनलाइन गेम ही है ऑनलाइन पीवीप आप खेल सकते हैं इसमें ऑनलाइन को आप कर रहेगा और यह गेम अभी 2018 को रिलीज हुआ है और यह आपको स्टीम में अराउंड बेसिक 499 रुपीस का मिल जाता है बाकी आप अगर इसका जो एडवांस वर्शन से आप थोड़ा अगर लेना चाहते है तो यहाफ रूपे अलिल बिल बिल मोर जो कि मेरे हिसाब से अगर आप यह जस्ट्राइब करना चाहते है तो य अगर आपको खेलना है अगर आपको देखने के बीजिश में लेना है तो आप बीसिक स्टैंडर्ड वर्जन दे सकते हैं इस गेम में बताने लएक जादा कुछ खास है नहीं इतना बाकी तीम गेम्स की कंपारिजन में बिकॉज यह बनाया ही इसका अब्जेक्टिव ही इस आपको यहां देखने को मिलेंगे और गन्स वगरहर आप कर सकते हैं प्रकार सें बाजी बाकी की जो टैक्टिक्ल शूर किम्स जो मैंने बताये हैं उसमें भी आप अपने वीपर शे एक स्टेबल आपको इंटरेट कनेक्शन चाहिए रहेगा इस गेम को खेलने के लिए और सबसे बेस्ट चीज यह है कि आप अपने टीमेट के साथ बहुत एक रियलिस्टिक बेस्ट का कोडिनेशन में करके आप अपने टीम के साथ केल सकते हैं और सिस्टेम के बात करें तो मैंने डिस्पले में जो रिक्पर्मेंट मेंशन की वी है वह इस गेम की पर्टिकुलर मिनिममМें मैक्सिमम मैखिममम रिक्वारमेंस जो आप रख सकते हैं खेलने के लिए smoothly और आप वीडियो में दीगए information relevant लगा और पसंद आया तो प्लीज ला के लिए और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे इंडियन गेम्स को भी इस प्रकार की गेम्स पे थोड़ा बहुत फोकस देना चाहिए बिकस कंपरिटिवली अधर ओनलाइन बेस गेम्स जो की इतने भी रियलिस्टिक नहीं होते हैं अगर हमारे कम्यूटी उसमें ज्यादा हैं तो कही न कहीं इसमें भी होने चाहिए बिकस जब आप इस परकार की गेम्स पे जाते हैं तो यू यू दो आपको मेरा यह एफ़र्ट और मेरा यह इंफिमेशन पसंदाया हो तो प्लीज दो लाइक और सब्सक्राइब और शेर विए और शेर विए और फ्रेंज थैंक वाचिंग देए और शेर वाचिंग झाल सब्सक्राइब दो